तो हाई काई वल्कम बैक टू आनी व्लॉग उमीद कर तौप लोग अच्छे होंगे जैसे कि आपने हमारा लास्ट व्लॉग देखा जो किता ग्रेप्रवेश का ममी पापा के नए घर का ग्रेप्रवेश का आज आपको हम कराएंगे उस पूरे घर का होम टूर बने रहे व्ल सो यह है मेरे पेरेंट्स सबसे पहले जानते हैं उनका एक्सपीरेंस कि सुम्ही पापा कैसा लग रहा है घर बनने के बाद पहले पापता सब्सक्राइब कर जाओगे हैं तो घर बनने में कर जाद हो होता ही है तो ठीक है जिन्दागी सारी कुजी कमाई सब चलीगी है बढ घर बनने के बाद आप खुश हो जाला है तो घर आपने कब लिया था यह प्लॉट कब लिया था उस टाम सब्सक्राइब क्या था उस टाम सब्सक्राइब पर था और अभी के रेट है तीज तो अल्मोस्ट डबल डबली हो गया तो 14,000 लिया था और 28,000 पर चल रहा है तीन साल में तो लोकेशन काफी अच्छी है इसलिए इतना इंप्रूब कर रहा है और प्राइस बढ़ रही है अब आपके साथ साल वाज रोड भी बन लिये और मकान की तो वेडुक है बढ़ी रही है दिन परदर बढ़ती जा रही है और यह जिए बोट नहां या पर चुपकर बिग बोस देख रही है अब बिग बोस का क्रेश्व सभी जाए तो जैसे का आप देख रही है तो सलमान खान या कलर सी वहले आप देख रहे हो तो अप्रोच कर सकते नहा को बिग बोस सीजन नेक्स सेजन के लिए तो अभी गराद्या आपको होम टूर कि या से अयहां से और यहां से सुरुईते हैं में यहां पर प aut बोल जाता है हमारा हॉट तो ढूना है इस हल में लगावा सोफा एक लगा हूए और यहां पर है टी पैंल एंद्स के साधिया और फोल सिलिंग लगी हुई है एंद हॉल में हिसा यहां पर एक साइड में हेंड वाश के लिए लगा हूए एंड मिरा लगा हूए और इसके ज़स सामने ही है किच्छन के अंदर किच्छन के अंदर एंट्री करते ही एक यहाँ विंडो और इसके पास में लगा रहा है फ्रेज इसके साथ यह हमारा किच्छन तो काफी सारे ड्रॉर्स बना रखें इसके अंदर इस तरीकां के ड्रॉर है यह है कि ऊपके साइड और सावन रखने के लिए और इसके भगल में है यह आटमेडिक चिमनी इसको मैं आपको बात में देखाऊँगा, यह है ड्रॉर, ऐसे सारी ड्रॉर्स बना रखे हैं, उपा के साइड में, यहां पर लगा रो, और सेम ऐसे ड्रॉर्स बना रखे हैं नीचे के साइड, इस तरीके के ड्रॉर्स हैं यहां पर, तो किचन में मुझे सबसे इंटरस्टि लगाया यह चिमनी यह है आटोमेटी चिमनी सेंसर वाली है इसको ऐसे करो अन हो जाएगी और ऐसे घर दो आप हो जाएगी यह फीचर मुझे काफी अच्छा लगा इस चीमनी का अब करते हैं हमारे नेक्स रूम की तरफ इसके बाद देखाएंगे वाच रूम को अब सु हॉल के साथ ही रास्ता बना होगा इस रास्ता एक रूम जाते हैं अपने नेक्स रूम है यह फाल नेक्स रूम है अब अन्याफ पर काफी सारी अल्मीरा बने विए तो यह अल्मीरा बनी है स्टोरेज के लिए और उपर बना है फॉल सेलिंग मुझे यहां काफी अच्छा लग रहा है यह है हमारा रूम इस रूम के साथ ही यहां पर ममी ने बना रखा है मंदर के लिए सेपरेट स्पेस तो यह हमारा मंदर इस कमरे के साथ सथ बार एक बालकणी भी है चलते हैं बार है यह इसका डूर है ज्यादा बड़ा स्पेस नहीं है थोड़ा सा स्पेस है एं अ काफी ज्यादा ग्रेंड देखने को मिलेगी आउगा बार है तो यह हमारे बार की बालकणी से इस गर में भी कंसक्शन बाद कंप्लीट नहीं हुआ है थोड़ा बद पेंटिंग का और थोड़ा स्थ रहे गया है अभी जो हमारा ग्राउंट फोर है जिसमें हम रहते हैं वह पार्शली कंप्लीटेट है हम लोग यह शिफ्ट हो गए थे बाट फर्स फ्लोर में भी काम च काफी बड़ा गीजर रागा हुआ है काफी बड़ा स्पेस है एंड यहां पर बनी है इंडिन टॉलेट है एंड वाश के लिए हैं एंड ऐसे एक हॉल के पास में एक ही बना हुआ है यह वेस्टन टॉलेट कि सबसे अच्सा मुझे लगा sil टाइल का गॉम्बिनेशन एक है उस है लाइट ब्लूशेड में है तो देखने में यूइज यह यूज चए है तो डिखने में काफी अच्छा थ शूआ है ग्राउंड फ्लोर में एक हे रूट एक है रूम एंड दो टो चैसले सब्लों उडे टार्फ को अब तैसर चले आने के लिए यह सब्सक्रों पर के दरफ डेश्यों कि बिल्सक्राइज दिखने को लग रहा होगा जैसे ही कम्ट्रीट हो जाएगा फ्यूचर में आपको एक सब्लॉक शूट करके दिखाऊंगा तो फ्रस्ट फ्लोर में एंट्री गड़ते ही यहां से एक गेट है इस गेट में स्टार्ट करते ही यहां पर है किचे यह तो यहां पर है प्रेंट का वर्क थोड़ा सो बचा हुआ है इसलिए सब लोग काम कर रहे हैं आप मुझे यहां पर सबकर बैस पार्ट लगा है यह डिजाइन अपर में जो बना हुआ है का अाँ जैघ कि अब मूब करते है नेक्स ट्व डूब की तरफ यह नेक्स्थ रुम हमारा स्ट्वरूम यह बना हमारा च्ट्वरूम अ को और यह मरे स्ट्वरूम आए स्ट्रूरूम के साथ छोटा स बना हुआ है इसकी वॉल हमने करें कि औरेंज कलम में एंड सेम इसका फॉल सेलिंग बेसे कलर को मैच करता हुआ औरेंज पे एंड स्टोरेज के लिए हाप बनी हुई है यह अलमीरा चैने डेट कलम है और यह माबल से है और यहाँ पर है विंडू वेंटिलेशन के लिए सो एंट्री करते ही दो रूम में एक एक रूम यह है जो मालब को दिखा दिया और यह सेकंड रूम तो अब चलते हैं सेकंड रूम की तरफ तो सेकंड रूम में एंट्री करते ही बार बैलकनी यह बट बैलकनी आपको दिखाएंगे बाद में यह हमारा रूम छोटा सो रूम क इस फ्लोर की बैलकोनी व्यू वाइस सेम है नीचे भी ऐसी देखने मिलता है उपर भी दोनों रूम दिखाती है फिर्स रूम और सेकंड रूम बार इन रूम के साथ में यह आ वाश्रूम कि यह हमारा चोटा सा वाश्रूम एंड वेंट लेक्शन के लिए आप विंडों लेगी है और यह है यह आप उपन एरिया इंकेस आप दूप में बैठना है तो आप बैठके आप पर इसको स्पेस को यूटिलाइस कर सकते हो यहें आपको यह दिख लोगर हैं नीचे से उत्फ पराने का रास्ता और यह है फ़र्स फ्लोर पर एंट्री का रास्ता इसके साथ में यह श्टेर्श दिख नहीं लाता है अमन्य च्छत पर हिस चलो चलते हैं छट की तरफ कि यहां पर जो स्टेर्स बनती है मोस्ली इसी तरीके के बनती है कि बिगिनिंग में तो थोड़ा सा ड़ लग रहा था बट अब तो यूस्ट हो गए यह है यह है एंटरंस केट छत के लिए आ कि यहीं को स्ट का रास्ता है जाइसं यहांप जितने भी कषिरस के रॉंड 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 जैसे आप सामने भी देन साबनेवालही खर में इसी तीरों सीडिया है यहां पर इसी तरही की तीर्ड़िया है और हमारे अबर्ष तैए पर इसी तरुब मनती हैं को चत्में एंट्री करते हैं यहाँ पर एक वहाइस त्वाटर टैंक, स्वारी एक बोल रहा था, दो वटटर टांग, यह 1000 लिटर खा एक है, यह दो वटर टैंक है, हमारे डिली यूज के लिए, और उसके साथ ही यह है हमारा छत, इस छत का बेस्ट पार्ट है, आपको यह से व्यू के लिए कही नहीं जाना, क्यों आप छत से प आपको सामने mountains देख रहे होंगे तो यह हमारे चत से mountain view और यह हमारी entire चत का पूरा view यह सामने का व्यों मैं आपको ground floor को भी दिखाया था same first floor में दिखाया था और same view आपको चत से भी ले सकते हो तो तीनियों जगह से आपको सेम वीव मिल सकता है कोई डिफरेंस नहीं है बट एडिशन है याप पर माउंटेंज का जो कि आपको नीचे से देखने को नहीं मिलेगा अब भी शायद उस तरफ कोहरा हो रहा इसलिए थोड़ा सा विजिबिल्टी थोड़ी से माउंटेंज के कम है दूस तरफ यहाँ दूप हो रही है बट उस तरफ शायद तो इसलिए आपको माउंटेंज क्लियरली नहीं देख रहे होंगे बट व्यू काफी अच्छा है और आ सामने रोड से हमारी एंट्री होती है और यहां से हम अंदर आते हैं यहां से अंदर आते हैं और वह ब्लैक स्कोटी खड़ी है यह पापा की स्कोटी है और यहां से करते हैं गेट से एंट्री जो कि आपको मैंने स्टार्टिंग में दिखा दिया तो सब तरीके से यहां का बहुत अच्छा है, चाहो तो फ्रंट से देख लो, साइट से देख लो, सामने से देख लो, या इस साइट देख लो, व्यू वाइस, नो कम्प्रमाइस, तो ये लोकेशन है दिरहदून में, तो इस कंस्ट्रक्शन कम्लेट किया है, जो की है मेरे मामा के, इस कंपनी के ओनर है, और दिरहदून में, उन्हेंने काफी सारी प्रोजेक्स में वर्क किया है, इन केस आप भी उनसे वक कराना चाहते हो या दिरह दुन में कोई भी land purchase करना चाहते हो या कोई भी construction complete कराना चाहते हो तो स्क्रीन में आपको उनका number दिख रहा होगा उनकी details से दिख रहे होगी आप उनको reach कर सकते हो और इन केस आपको उनसे reach भी करने आप तो मुझे ping कर सकते हो मैं आपको उनसे coordinate करा दूँगा आपको दिखाया मैंने अपने parents के घर का home tour और इस vlog को करते हैं पर end उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हुआ अच्छा लगा तो please don't forget to like, share, comment and subscribe चल देन बाबाई टेक के स्टेसे जेव